उत्तर प्रदेश के आगरा में ताजमहल में शुरू हुआ शहंशाह शाहजहां का तीन सौ तिरसठवां उर्स का समापन हो गया। इस उर्स के समापन के दिन खुद्दम ए रोजा कमेटी की ओर से सुबह कुल शरीफ, कुरान खानी और फातिहा पढ़ी गई तो दिन भर शाहजहां की कब्र पर सजदा का कार्यक्रम चलता रहा। दोपहर दो बजे के बाद खुद्दम ए रोज़ा कमेटी की ओर से चादर पोशी चादर पोशी का आयोजन किया गया। संस्था की ओर से ये परंपरा दशकों से चली आ रही है। उर्स के समापन पर सतरंगी चादर चढ़ाई जाती है जो सर्वधर्म सर्वधर्म एकता का प्रतीक होती है। खुद्दम ए रोज़ा कमेटी की ओर से शाहजहां के उर्स पर एक हज़ार एक सौ ग्यारह मीटर की चादर पोशी शाहजहां की मज़ार पर की गई। ये चादर पोशी खुद्दम ए रोज़ा कमेटी के अध्यक्ष हाजी ताहिर उसुद्दीन ताहिर के नेतृत्व में की गई, जिसकी शुरुआत ताजमहल के दक्षिण गेट हनुमान मंदिर से हुई और शाहजहां के मज़ार तक पहुंची। इस चादर पोशी में सर्वधर्म के गुरुओं और लोगों ने भाग लिया। जायरीनों ने मज़ार पर पहुंच देश और अपने परिजनों की खुशहाली की भी दुआ मांगी। खुद्दम ए रोज़ा कमेटी के अध्यक्ष ताहिरुद्दीन ने बताया कि ये चादर हिंदुस्तानी सतरंगी चादर कहलाती है, जिसे सभी धर्म के लोग मिलकर तैयार करते हैं। इस चादर पोशी से भाईचारे और एकता का संदेश जाता है। तीन दिनों तक चले उर्स के दौरान ताजमहल का लाखों देशी विदेशी पर्यटकों ने दीदार किया। इस दौरान शहंशाह शाहजहां और उनकी बेगम मुमताज़ का असली मज़ार का भी देखा, जो अमूमन आम दिनों में पर्यटकों के लिए खुला नहीं होता है।
जी हाँ,
चादर के बारे में पूरा बता दीजिएगा।
चादर ये कब से चढ़ाई जा रही है?
मेरी बत्तीस साल की उम्र हो गई इस चादर को चढ़ाते चढ़ाते। मेरे दादा परदादा चढ़ाते आए, पहले वो खानदानी चादर थी, अब ये हिंदुस्तानी चादर है। इसका नाम है हिंदुस्तानी सतरंगी चादर। ये आज शाहजहां बादशाह के शहंशाह शाहजहां बादशाह के मज़ार पे चढ़ाई जा रही है।
यहाँ की इसके चादर के लिए कपड़ा कहाँ से आता है अगर बात की जाए तो?
कपड़ा कहाँ से आता है?
जो इसको
जो चढ़ाते हैं वो कपड़ा देते हैं। कमेटी है इसकी, जिसकी आस्थाएं पूरी होती है कि मेरा ये हो जाए, मेरा वो हो जाए, मेरा फलाना हो जाए, मैं कामयाब हो जाऊँ, वो लोग देते हैं कपड़ा।
तो पूरे साल के दौरान जो चादर इकट्ठी होती है उनको जोड़ के बनाया जाता है।
नहीं नहीं, ये जो वो कपड़ा देते हैं वो बन जाता है। आज ग्यारह सौ ग्यारह मीटर, वैसे ग्यारह सौ तीस मीटर था, तीस का मतलब नहीं आ रहा समझ रहा, तीन सौ तो, तो
हर साल चादर का साइज बढ़ा दिया जाता है।
हर साल बढ़ा नहीं रहा, हर साल इतना कपड़ा आता है। आपका मतलब तोड़ तोड़ के उसे जोड़ दिया, नहीं, नया कपड़ा आता है। बढ़ जाएगी बढ़ी लगाएंगे, घट जाएगी घटी लगाएंगे, नहीं आएगा नहीं चढ़ाएंगे।
किस तरह की दुआएं मांगी जाएंगी अभी जो?
बस चैन अमन रहे हिंदुस्तान के अंदर, चैन अमन रहे हिंदुस्तान के अंदर। जो अभी ये बवाल दरवाल आ रहा है वो मतलब करे मालिक। हिंदुस्तान के अंदर सबसे पहले हमारी दुआ है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब आपस में मिल के रहें, भाईचारे का मैसेज पहुंचाएं। आगरा इस चादर के द्वारा हमारा यही मैसेज है कि सब हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई मिलकर इस चादर को चढ़ा रहा है। ये मैसेज पूरी दुनिया में ताजमहल एक मोहब्बत की निशानी को लेके ये सब जगह मैसेज आए और दुनिया में एकता और भाईचारे का।
पहली बार ऐसा हो रहा है कि दक्षिणी गेट से एंट्रेंस नहीं दी गई आप।
नहीं, ये दसवीं गेट से एंट्रेंस नहीं दे, किसी भी गेट से एंट्रेंस नहीं दे। चादर तो सद्भावना की चढ़ेगी, चाहे ये गोलियां चला दे, चाहे जान से मार दे, चादर जाएगी दक्षिणी गेट से। देखिए कैसे जाएगी। आइए।
आगरा से फरहान खान की रिपोर्ट।